Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए रेलवे सेक्टर के तीन चार शेयर्स आपके पास यहाँ पे हैं, लेकिन आईआरसीटीसी बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स की पसंद बना हुआ है। लेकिन LIC जो कि इंडिया की एक बहुत बड़ी इंश्योरेंस कंपनी है, उसने आईआरसीटीसी को छोड़कर इस रेलवे स्टॉक का हाथ थामा है और जबरदस्त तरीके से इन्वेस्टमेंट करी है। इस क्वार्टर में जो ये अभी मार्च क्वार्टर खत्म हुआ था, वहां पे जबरदस्त तरीके से इन्वेस्टमेंट करी है। अभी LIC की जब पूरी की पूरी रिपोर्ट निकल के आई कि किन शेयर्स को खरीदा गया तो उसमें इसका नाम था। चलिए देखते हैं कौन से शेयर की हम बात कर रहे हैं, थोड़ा टेक्निकल फंडामेंटल पर्सपेक्टिव से जान शेयर को। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। साथ में technical analysis सीखनी अगर आपको है तो ज्वाइन कीजिए membership Join Button पर क्लिक करके, क्योंकि यहाँ पे आपको सारी चीजें बिल्कुल डिटेल में बारीकी से बताई। technical analysis की सीरीज में क्या अप ट्रेंड होता है, क्या डाउन ट्रेंड होता है, कैसे ट्रेंड रिवर्स हो रहा है, अगर आपको इंट्राडे ट्रेड लेना है तो कैसे लोगे, शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से कैसे ट्रेड लोगे, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से क्या सोच के ट्रेड लोगे, रिस्क को कैसे मैनेज करोगे, ये सारी चीजें आपको एंड टू एंड बताई गई है यहाँ पे। साथ के साथ प्रैक्टिस करने के लिए आपको कहा जाता है, ताकि क्योंकि प्रैक्टिस करोगे तभी आपकी ऑब्जर्वेशन मार्केट के बारे में बन पाएगी और तभी आप अच्छे से मार्केट में रह पाओगे और पैसा कमा पाओगे। अब मैं सीधे आपको लेके जा रहा हूँ यहाँ पे इस स्टॉक की तरफ जिसका नाम है राइट्स लिमिटेड। ये स्टॉक देखने में तो छोटा स्टॉक है, लेकिन आपको पता है भाई जो छोटे स्टॉक होते हैं वही मल्टी बैगर रिटर्न देते हैं आने वाले टाइम पे। और LIC ने यहाँ पे बड़ी हिस्सेदारी खरीदी है। अब इस स्टॉक की खास बात, स्टॉक को छोटा या बड़ा इस तरीके से मत देखिए, उसकी वैल्यू के को देखिए। इस स्टॉक की वैल्यू को अगर आप देखोगे तो आप इसके फैन हो जाओगे। मार्केट कैपिटलाइजेशन मात्र 6500 करोड़ का दिख रहा है और करंट प्राइस 262 का दिख रहा है आपको। लेकिन सेल्स ग्रोथ देखिए 18.91% की। अगर डेट देखोगे तो कंपनी का ना के बराबर का डेट, डेट फ्री स्टॉक आप इसको कह सकते हो। प्रॉफिट ग्रोथ 11 से 12% की है। पी रेशियो आप देखिए हर 10 रुपए पे 1 रुपए कमा के आपको दे रहा है। दो सौ बासठ का अगर इसका प्राइस है, अभी रिजल्ट आया था उस टाइम पे आपने देखा होगा कि 240 के आसपास था ये, दो चार दिन पहले रिजल्ट आया था। 24 रुपए का अर्निंग पर शेयर बहुत अच्छी बात है। प्रमोटर की होल्डिंग अभी भी 72% की है। चलिए बहुत बढ़िया बात। ये पूरा का पूरा फंडामेंटल डिटेल आपने देखा। इस स्टॉक की थोड़ा और डिटेल में आपको बारीकियों में लेके जाना चाहता हूँ। जरा रेवेन्यू देखिए किस तरीके से ग्रोथ हुआ है। 1000 करोड़, 1200, 1300, 14, 15, 2000, 2500 करोड़। तो क्या ग्रोथ है रेवेन्यू में? आपको लग रहा होगा यार बहुत ही अच्छा ग्रोथ है। डेफिनेटली अच्छा ग्रोथ है और अच्छा ग्रोथ इवन आप प्रॉफिट में भी देख सकते हो। 300, 340 करोड़, 328, 340, 470 और 616 करोड़। प्रॉफिटेबिलिटी भी है और राइट्स है ये रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर का शेयर। और मुझे लगता है जहां तक रेलवे में अभी भी बहुत पोटेंशियल बाकी है, क्योंकि यहाँ पे रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छे से इम्प्रूव इंडिया को करना पड़ेगा आने वाले टाइम पे। इसीलिए ये सरकारी शेयर जितने भी हैं धीरे धीरे प्राइवेट में कन्वर्ट हो रहे हैं और पीपीपी मॉडल यानी कि प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप जो है वो यहाँ पे चलने वाली है, जिसके वजह से इन कंपनीज में बहुत आगे आने वाले टाइम पे तेजी आ सकती है। और जिस तरीके से आपने देखा सरकार ने पहले यहाँ पे 10 परसेंट की हिस्सेदारी बेची, फिर अगला 10 परसेंट ऑफर फॉर सेल के थ्रू बेचा, फिर अगला 10 परसेंट अब तक 30 परसेंट के आसपास बेच चुकी है। देखिए तो इस तरीके से प्राइवेट प्लेयर्स को इनवाइट किया जा रहा है। और अभी मैं देख पाऊँ यहाँ पे अगर राइट्स के शेयर को 262 का प्राइस इसका जरूर है, लेकिन आपने देखा होगा अभी कुछ टाइम पहले जब इसका हाई था वो हाई ज़्यादा दूर नहीं गई, इसमें ज़्यादा गिरावट आई नहीं है, मान के चलिए। अब थोड़ा सा इसको टेक्निकल फंडामेंटल फ्रंट के अलावा जो मेजर शेयर होल्डिंग पहले मैं वो दिखाता हूँ आपको। उसके पहले LIC की होल्डिंग देखिए, दिसंबर 2019 के हिसाब से अगर LIC को होल्डिंग यहाँ पे देखी जाती है तो 5.45% थी, जो कि बढ़ के होगी 7.83%, यानी कि LIC ने अच्छी खासी हिस्सेदारी यहाँ पे खरीदी। दो परसेंट से भी ज़्यादा हिस्सेदारी LIC ने यहाँ पे खरीदी है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा अमाउंट है। अभी कितने शेयर्स LIC के पास है वो भी देखेंगे। फिलहाल आपने देखा भाई किस तरीके से LIC ने यहाँ पे बड़ी हिस्सेदारी खरीद ली है। और अब मैं आपको लेके जा रहा हूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ, वहाँ पे हम देखेंगे और डिटेल में बारीकी से। अब बारीकी से जब हम देखते हैं, देखिए म्यूचुअल फंड के पास एक करोड़ बाईस लाख शेयर्स है, पाँच परसेंट की होल्डिंग है। उसके अलावा अगर मैं इस शेयर में देखूँ यहाँ पे म्यूचुअल फंड में जैसे H D F C trustee, Reliance capital, इन सब के पास हिस्सेदारी है। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स के पास भी यहाँ पे 72 लाख शेयर्स हैं, तीन परसेंट के आसपास की होल्डिंग इनकी भी है। LIC की हम बात कर रहे थे, 7.83% की होल्डिंग LIC की हो चुकी है। अगर ओवरऑल आप देखोगे तो दो करोड़ के आसपास शेयर्स LIC के पास है। सबसे ज़्यादा शेयर्स अभी तक यहाँ पे LIC के पास है। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में मतलब यहाँ पे LIC के पास मेजर शेयर्स है। इंश्योरेंस कंपनीज उसके अलावा अगर आप देखोगे LIC के अलावा उनके पास भी चौदह लाख शेयर्स यहाँ पे हैं। अब बात करते हैं रिटेल निवेशकों की। देखिए राइट्स का शेयर है, फंडामेंटल जबरदस्त है, लेकिन रिटेल निवेशक, क्योंकि कुछ टाइम पहले इसका आईपीओ आया था, तो रिटेल निवेशकों की भी अच्छी खासी भागीदारी यहाँ पे है। छोटा शेयर होने के बावजूद यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ 73,000 रिटेल निवेशकों ने इन्वेस्ट किया हुआ है, यानी कि एक करोड़ शेयर्स से ज्यादा रिटेल निवेशकों के पास है। और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये शेयर है, फंडामेंटल इसके स्ट्रांग है। LIC जैसी जो है सरकार की कंपनी है तो भाई LIC का अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट सरकारी कंपनियों में रहता ही है, बट इसके फंडामेंटल भी आप देखिए काफ़ी पॉजिटिव है और एक फ्यूचर का पोटेंशियल भी देखने को मिल रहा है। अगर देखा जाए कि ऐसे लोग जिन्होंने दो लाख से ज़्यादा अमाउंट लगाया हुआ है वो भी 45 लोग हैं जिनके पास 26 लाख शेयर्स है, यानी कि एक परसेंट से ज़्यादा की हिस्सेदारी इन लोगों के पास है। तो ये आपने ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न भी स्टॉक का देखा और ओवरऑल 28 परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी जो है पब्लिक के पास है, बाकी 72 परसेंट अभी भी जो है प्रमोटर के पास यानी कि सरकार के पास है। अब चलते हैं शेयर के टेक्निकल पॉइंट को यहाँ पे फोकस करेंगे। टेक्निकल पॉइंट को जब फोकस करेंगे जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे टेक्निकल में, और राइट्स का शेयर हमारे पास है। देखिए अब राइट्स के शेयर को अब हम देखेंगे, थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे मंथली चार्ट से। और जब ये मार्केट में आया था सबसे पहले देखिए दो हज़ार अठारह, 2018 जुलाई में ये मार्केट में आया था, तब 155 के आसपास का इसका प्राइस था। और ये प्राइस मैं आपको बता दूं ये एडजस्टेड प्राइस है, क्योंकि ये स्टॉक एक बार कई बार तो आपको डिविडेंड बांट चुका है और एक बार ये बोनस भी दे चुका है। अपने दो साल के इतिहास में आपको ये बोनस भी दे चुका है। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं कहूँगा। लेकिन अब इसमें बहुत ही ध्यान से देखना किस तरीके से चीज़ें टेक्निकल लेवल पे। 155 का लेवल था, तेजी आई और दो महीने तेजी रही, फिर करेक्शन आप देख सकते हो, correction lower high lower low की सीरीज के साथ करेक्शन स्टार्ट हुआ। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट, करेक्शन का रेजोल्यूशन काफी इंपॉर्टेंट होता है हर तरीके से। अब आप देखिए करेक्शन के रेजोल्यूशन में मेंबर्स देखिए ऑलमोस्ट लायंस अटैक की काइंड ऑफ फॉर्मेशन देखने को मिल रही है और तेजी हुई है और near to the breakout level आपको भाई ये बहुत ही अच्छी बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, near to the breakout level अगर ये pull back kind of thing, मतलब मैं कहूँगा इसको हल्का सा जो है कंसोलिडेशन या फिर थोड़ी सी करेक्शन यहाँ पे देखने को मिली। अगर आप देखोगे इसको तो आपको रेंज कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलेगी और उसके बाद शेयर कहाँ तक गया, 330 के लेवल पे। अभी मार्च, फरवरी मार्च के आसपास गिरावट जरूर आई और वापस 190 के लेवल पे शेयर आया, लेकिन बहुत ही जल्दी यहाँ पे लोग अट्रैक्ट हुए और 290 का इसने हाई बनाया। फिलहाल अगर आप देखोगे कि ये पिछले, ये मैं कहूँगा अभी बहुत ही एक लंबा पीक यहाँ पे देखने को मिल रहा है इस मंथ में, तो इसकी सिचुएशन देखते हैं क्या कुछ चल रहा है, कब आई, कितनी तेजी आई, कैसे करेक्शन आया, वो देखिए जरा ध्यान से देखिए बात। ये करेक्शन इसी वीक की है जो अभी जून या वाला ये वीक खत्म हुआ, एकदम ही तेजी नौ सौ, दो सौ नब्बे के लेवल तक इसको लेके गई थी, लेकिन एकदम शेयर में प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिली है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट बहुत ही ध्यान से इसको देखें। अब 330 के लेवल से ये गिरा जरूर, लेकिन उसके बाद इस कैंडल को आप देख पा रहे हो, ये मार्च की कैंडल है, बड़ी कैंडल, और उसके बावजूद देखिए बहुत तेजी के बाद करेक्शन जरूर आता है, फिर आती है दोबारा तेजी, लेकिन इस तेजी के बाद ये जो रेंज है, ये जो एरिया है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट था। करेक्शन आया, करेक्शन भी आपने देखा कि भाई 220 के आसपास का लो बनाया, धीरे धीरे करके करेक्शन रिजॉल्व होने का नाम लिया और ये ब्रेकआउट हुआ है, सक्सेसफुल ब्रेकआउट, बहुत ही ऊपर ये चला गया, लेकिन एकदम तेजी से भागना तो भाई प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिलेगी आपको। जिन लोगों ने बॉटम पे खरीदा होता है तो टाइमली प्रॉफिट भी बुक करते हैं, और ये इतना बड़ा वॉल्यूम का टावर लास्ट वीक में देखने को मिला है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट था। जरा डेली टाइम फ्रेम पे आके इसको समझते हैं। ये रिजल्ट के बाद का टावर है, जिस दिन रिजल्ट आया था जैसे उसके बाद एकदम यहाँ पे तेजी देखने को मिली और शेयर देखिए 290 के लेवल पे गया, उसके बाद सस्टेन नहीं कर पाया, नीचे आया। लेकिन अच्छी बात इसमें जो मैं आपको दिखाऊंगा, जो पॉजिटिव चीज दिखाऊंगा, वो आपके लिए अपॉर्चुनिटी बन रही है। अब आपको कैसी अपॉर्चुनिटी बन रही है, ये देखिए 200 के आसपास का ये शेयर है, पीक पर गया तो माल बिकेगा, डेफिनेटली बिकेगा, जब इतनी तेजी से भागेगा तो शेयर। देखिए लोग प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, ये पूरा का पूरा एक करेक्शन जोन, आप इस करेक्शन को देखिए किस तरीके से करेक्शन रिजॉल्व हुई। लेकिन अच्छी बात यहाँ पे यह है कि ये पॉजिटिव क्रॉस बन चुका है, बुलिश क्रॉस इसको कहते हैं हम डेली पे।
डेली पे क्रॉस बनने के बाद हमारी एक एक्सपेक्टेशन होती है कि स्टॉक जो है करेक्ट हो और एटलीस्ट या तो अपने 20 ईएमए पे आए या 50 ईएमए के आसपास कहीं ना कहीं सपोर्ट ले, यानी कि वापस एक्सपेक्टेशन यही कि 250 से 240 के बीच में आके ये कहीं ना कहीं सपोर्ट ले और उसके बाद फिर आपको अगली अपॉर्चुनिटी मिलेगी। फिलहाल इतनी तेजी से भाग गया और पीक पे शेयर को, जैसे पीक पे जा चला गया, एकदम ही यहाँ पे चला गया, गैप अप ओपनिंग हुई और उसके बावजूद इतना ऊपर चला गया, तो थोड़ा सा रिस्की होता है ऐसे टाइम पे। आपको राइट टाइम का, जो कि अभी डाउन आएगा ये शेयर इस, इन लेवल्स पर आने की कोशिश करेगा तो आपके लिए बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिलेगी, लेकिन उसके बावजूद भी आपको देखना है करेक्शन का रिजोल्यूशन एंट्री से पहले, वो इंपॉर्टेंट है। तो ये आपने अभी राइट्स के शेयर को देखा हर तरीके से, और पॉजिटिव बात यही है भाई डेली में जो बुलिश क्रॉस लास्ट टाइम पे कब बना था, 24 मई 2019 को वापस बुलिश क्रॉस यहाँ पे बनने को बन गया है, बल्कि अच्छी बात, पॉजिटिव बात। फिलहाल यहाँ पे देखिए कब 24 मई 2019 को बना था और उसके बाद फर्स्ट टाइम में बियरिश क्रॉस यहाँ पे बना था और आप देख सकते हो यहाँ पे बुलिश क्रॉस, बियरिश क्रॉस, अब दोबारा बुलिश क्रॉस बन रहा है, that is a big opportunity. लेकिन बुलिश क्रॉस बनने के बाद आपको ध्यान देना है एंट्री का मौका 20 EMA 50 EMA के सपोर्ट पे आएगा। वाइंड अप करता हूँ, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.